Hey guys, this is Dr. Priyanka Singla and welcome back to my YouTube channel. Acidity की प्रॉब्लम का होना किसी भी एज ग्रुप में बहुत कॉमन है। Acidity यानी Indigestion की प्रॉब्लम का होना, गैस बनना हर एज ग्रुप में होना बहुत कॉमन है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे वो कौन से कॉमन कॉजेज़ हैं जो Acidity कॉज करते हैं, जिसकी वजह से Acidity होती है, और उसके बाद I will discuss the homeopathic medicine for acidity. वो कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो Acidity में बहुत अच्छा काम करेंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं वो कौन से कॉमन कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से Acidity होती है। Acidity होने के बहुत सारे रीजंस हैं, पर उसमें सबसे कॉमन कॉजेज़ हैं ओवर ईटिंग, यानी ज़रूरत से ज़्यादा खा लेना, उसकी वजह से Acidity का होना बहुत कॉमन है। एक्सेसिव स्मोकिंग की वजह से Acidity, Indigestion का होना बहुत कॉमन है। कुछ फ्रूट्स हैं, कुछ वेजिटेबल्स हैं जो Acidity भी कॉज करते हैं, जैसे सिट्रस फ्रूट की वजह से कोई भी हमने खट्टे फल खाए हैं उसकी वजह से Acidity का होना बहुत कॉमन है। ओबेसिटी यानी जो लोग ओबीज़ हैं, जो लोग ओवरवेट हैं, उसमें थोड़ा सा भी ज़्यादा खाने की वजह से Acidity का होना बहुत कॉमन है। तो अब हम डिस्कस करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन्स का, वो कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं जो Acidity के लिए बहुत अच्छा काम करेंगी। सबसे पहले हम बात करते हैं अगर Acidity बहुत ज़्यादा रहती है, Acidity की वजह से खट्टी डकारें बहुत आती हैं, उल्टी भी हो जाती है, Acidity इतनी ज़्यादा रहती है कि सर में दर्द भी हो जाता है, कुछ भी खाने के बाद Acidity बहुत ज़्यादा रहती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा Acidity है जिसकी वजह से सर दर्द भी हो जाता है तो उस केस में आपको रोबेनिया लेनी है। रोबेनिया 30 की पोटेंसी में लीजिएगा। रोबेनिया 30 दिन में 3 बार, सुबह दोपहर शाम 3-3 बूंद जीभ के ऊपर लेनी है। जो आपको Acidity है, सर दर्द है और वॉमिटिंग है, वो सारी दिक्कतें आपकी ठीक हो जाएंगी। Acidity रहती है, Acidity के साथ में Indigestion है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है और Constipation रहता है, कुछ भी खाया नहीं जाता है, थोड़ा सा खाने के बाद ही पेट भर जाता है Acidity की वजह से। पेट में जलन भी रहती है, खट्टी डकारें आती हैं, पेट बहुत भारी लगता है आपको। अगर आपको ये सारे सिम्टम मिलते हैं, Acidity है आपको, साथ में गैस बहुत ज़्यादा रहती है, Constipation रहता है आपको, खाने का मन करता है पर आपसे खाना नहीं खाया जाता, थोड़े से खाने के बाद ही पेट भर जाता है, और पेट बहुत भारी लगता है, हैवीनेस बहुत ज़्यादा लगती है, तो उस केस में आपको लाइकोपोडियम लेनी है। लाइकोपोडियम आप थर्टी की पोटेंसी में लीजिएगा, दिन में तीन बार। लाइकोपोडियम थर्टी सुबह दोपहर शाम तीन तीन बूंद जीभ के ऊपर। बात करते हैं आगे, अगर आपको Acidity खाने के बाद है, अगर आपने फैटी फूड खाया है जैसे केक, पेस्ट्री, कैबेज, इन सब के बाद आपको Acidity है, साथ में आपको डायरिया भी रहता है, कुछ भी खाने का मन नहीं करता, मोशन आपको लूज़ आते हैं, उस केस में आपको पल्सेटिला लेनी है। अगर आपको किसी भी फैटी फूड के बाद Acidity और डायरिया है तो पल्सेटिला आपको थर्टी की पोटेंसी में लेनी है। पल्सेटिला थर्टी दिन में दो बार लीजिएगा, सुबह और शाम को, तीन तीन बूंद जीभ के ऊपर। अगर आपको चाय पीने के बाद Acidity होती है, कुछ लोगों में चाय पीने के बाद Acidity हो जाती है, उस केस में भी पल्सेटिला बहुत अच्छा काम करती है। आपको सेम पोटेंसी में लेनी है पल्सेटिला थर्टी दिन में दो बार, सुबह और शाम तीन तीन बूंद जीभ के ऊपर। कुछ लोगों में दिक्कत आती है कि वो रात का खाना लेट खाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें Acidity रहती है, Indigestion रहती है, पेट बहुत भारी लगता है, कुछ भी खाया नहीं जाता। अगर आपको रात का खाना लेट खाने की वजह से Acidity है, Indigestion है, स्टमक अपसेट रहता है, कुछ भी खाया नहीं जाता है, उस केस में आपको कार्बोवेज लेनी है। कार्बोवेज आपको दिन में चार बार लेनी है, थर्टी की पोटेंसी में, सुबह दोपहर शाम रात दो दो बूंद जीभ के ऊपर लीजिएगा। जो आपको Acidity की प्रॉब्लम है, Indigestion की प्रॉब्लम है, वो आपकी सॉल्व होना शुरू हो जाएगी। अगर आपने सिट्रस फ्रूट खाए हैं और उसके बाद में आपको Acidity है, यानी आपको खट्टे फल खाने के बाद में Acidity है, बहुत दर्द रहता है पेट में, डकार आने के बाद भी आराम नहीं मिलता, अगर आपको सिट्रस फ्रूट के बाद में Acidity रहती है तो उस केस में आपको चाइना लेनी है। चाइना थर्टी की पोटेंसी में लीजिएगा आप, चाइना थर्टी दिन में दो बार लेना, सुबह और शाम तीन तीन बूंद जीभ के ऊपर। तो ये कुछ Homeoapthic Medicines हैं जो Acidity में बहुत अच्छा काम करती हैं, बहुत इफेक्टिव हैं। Thank you so much for watching the video and please subscribe to my channel and wishing you a very happy new year to everyone.